जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya Classes. आज का हमारा टॉपिक है B A program 3rdYear 5thsemester का। सब्जेक्ट का नाम है Education. जी हाँ, अक्सर देखा गया है कि ये चैप्टर, ये वाला चैप्टर बार-बार एग्जाम में एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ आया है। चैप्टर का नाम है विविधता। जी हाँ, विविधता, बहुत तत्ववाद और समावेश। ये आपका पहला चैप्टर है। इसमें पूरे चैप्टर की समरी को मैंने उतारने की कोशिश की है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे तीन शब्दों को समझते हैं कि विविधता का क्या अर्थ होता है। हम विविधता किसे कहते हैं? विविधता का अर्थ है किसी भी रूप में अलग होना, अर्थात एक समूह के लोगों का दूसरे समूह के लोगों से अलग होना ही विविधता कहलाता है। जैसे सपोज करो अगर कोई हिंदू व्यक्ति है या कोई मुस्लिम अगर व्यक्ति है, हिंदू व्यक्ति मुस्लिम व्यक्ति से अलग है, किस रूप में? धार्मिक रूप में। इसी प्रकार से अगर कोई अमीर क्लास का वर्ग, अमीर क्लास का अगर व्यक्ति है और कोई गरीब क्लास का व्यक्ति है तो वो अलग है, किस रूप में? क्लास के रूप में। अगर कोई जैसे कि बीजेपी पार्टी है और जैसे आम आदमी पार्टी है या जैसे कांग्रेस पार्टी है, ये पार्टी दूसरी राजनीतिक पार्टियों से अलग है, इनकी विचारधारा अलग होती है। तो हम कह सकते हैं कि विविधता का अर्थ होता है एक समूह के लोगों का दूसरे समूह के लोगों से अलग होना विविधता कहलाता है। जैसे इसमें आपकी अगर क्लास है, स्कूल में अगर आप पढ़ते थे तो आपकी क्लास में भी बहुत सारी विविधता होती थी। जैसे वहाँ पे ही भी होते थे, शी भी होती थी। इसके साथ साथ कोई हिंदू था, कोई मुस्लिम था, कोई सिख था, कोई ईसाई था। तो यहाँ पे विविधता को बताया गया है कि विविधता किसी भी प्रकार की हो सकती है, चाहे वो सामाजिक रूप से हो, चाहे वो आर्थिक रूप से हो, चाहे वो राजनीतिक रूप से हो, चाहे वो धार्मिक रूप से हो, चाहे वो सांस्कृतिक रूप से हो। हम अपने उत्तर में कुछ भी जोड़ सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि आपको अपने उत्तर को कनेक्ट करना पड़ेगा। अगर हम सामाजिक विविधता की बात करते हैं तो समाज में एक से अधिक जाति के लोग, एक से अधिक आर्थिक व्यवसाय के लोग, एक से अधिक राजनीतिक पार्टियों के लोग, एक से अधिक धार्मिक प्रवृत्ति के लोग, एक से अधिक संस्कृति को मानने वाले लोग रहते हैं। तो ये पूरा समाज काफ़ी काफ़ी विविधताओं से घिरा हुआ है। क्या वो सामाजिक रूप से हो, आर्थिक रूप से हो, सांस्कृतिक रूप से हो, सामाजिक रूप से हो, यहाँ तक कि धार्मिक रूप से हो। तो जो जो विविधता होती है वो तभी हो पाती है जब समाज में बहुतत्ववाद स्थित हो। बहुतत्व का होता है एक से अधिक तत्व होना। जैसे आपकी क्लास में एक से अधिक बच्चे होते थे, चाहे वो लड़के हों, क्या है, चाहे वो लड़कियाँ हों, क्या वो हिंदू कास्ट के हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, शूद्र हो, एक से अधिक एक से अधिक तत्व होना को बहुत तत्ववाद के नाम से जाना जाता है। हम कह सकते हैं कि जो विविधता होती है उसमें बहुतत्ववाद होता है, और अगर ये समाज में एक साथ रहते हैं तो ये समावेशीकरण के द्वारा रहते हैं। समावेशी आपकी क्लास जो होती है, जब आप ट्वेल्थ क्लास में थे या जब अब जब आप कॉलेज के लेक्चर अटेंड करने जब जाते हो तो उसमें समावेशन होता है। उधर ही उसी लेक्चर में गर्ल्स भी होती है और बॉयज़ भी होते हैं, वहाँ पे अमीर व्यक्ति भी होता है, गरीब व्यक्ति भी होता है, साथ ही साथ कोई हिंदू भी होता है, कोई मुस्लिम भी होता है, कोई किसी धर्म को अपनाता है, कोई किसी पार्टी को सपोर्ट करता है। तो सब सभी जो इंसान हैं वो एक समाज के अंदर हैं, सबने एक दूसरे का समावेश किया हुआ है। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैंने विविधता को एक्सप्लेन किया हुआ है कि एक समूह के लोगों को दूसरे समूह के लोगों से अलग करना ही विविधता कहलाता है। जैसे आपके परिवार में अगर पांच जने हैं तो उन पांच जनों की सोच अलग अलग है, तो ये एक प्रकार का समावेशन हो गया। और अलग अलग सोच होना मतलब कि विविधता होगी। अब हम बात करते हैं जो कि विविधता होती है, हमें पता है वो आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से, धार्मिक रूप से हो सकती है। साथ ही साथ जाति के रूप में भी तो हो सकती है। भाई अगर हम राजनीतिक रूप से बात करते हैं तो पार्टी के रूप में भी तो हो सकती है। जैसे आम आदमी पार्टी की विचारधारा अलग है, कांग्रेस पार्टी की की विचारधारा अलग है, बीजेपी पार्टी की विचारधारा अलग है। वर्ग के रूप में भी तो ये अलग हो सकते हैं, अमीर वर्ग, गरीब वर्ग, मिडिल क्लास वर्ग। क्षेत्र के रूप में भी तो ये अलग हो सकते हैं, जैसे जम्मू कश्मीर के जो लोग होते हैं या जो केरल के जो लोग होते हैं या जो पंजाब के जो लोग होते हैं, ये इनकी संस्कृति अलग होती है, इनका बोल बोलचाल का तरीका अलग होता है, यहाँ तक कि इनके शारीरिक रूप में थोड़ा थोड़ा अलग अलग अंतर पाया जा सकता है। जैसे जो हिल स्टेशन के होते हैं उनकी हाइट थोड़ी छोटी होती है, वो थोड़े से गोरे होते हैं, बाल उनके थोड़े हल्के होते हैं, इसी प्रकार का। इसी के साथ साथ जातीय रूप से भारत में भारत में विविधता देखने को मिली है, धार्मिक रूप से विविधता देखने को मिली है, सांस्कृतिक रूप से विविधता देखने को मिली है, भाषा के रूप में विविधता देखने को मिली है, ग्रामीण रूप में विविधता देखने को मिली है, शहरी रूप में विविधता, आर्थिक, लैंगिक और विशेष बच्चे जो कि हैंडीकैप जो बच्चे होते हैं उनमें भी विविधता देखने को मिली है। तो ये बहुत सिंपल है। अब विविधता का अर्थ है कि एक समूह के लोगों का दूसरे समूह के लोगों से अलग होना।
राजनीतिक रूप का आपको समझ में आ गया, जाति के रूप में आपको समझ में आ गया। अगर आप हिंदू जाति से संबंधित हो तो हिंदुओं में भी अलग अलग जाति होती है। अगर आप अमीर हो तो अमीरों में भी अलग अलग कैटेगरी हो, हो, होती हैं। आपका क्षेत्र, आप हर आप इंडिया में हरियाणा से हो, पंजाब से हो, कहाँ से हो, ये क्षेत्र में भी विविधता है। आपका धर्म क्या है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। हिंदुओं में भी आप शिव को ज़्यादा मानते हो, विष्णु को ज़्यादा मानते हो, अलग अलग कैटेगरी। भाषाई आधार पे कोई हिंदी बोलना पसंद करता है, कोई संस्कृत बोलना पसंद करता है, कोई इंग्लिश बोलना पसंद करता है, कोई अपनी मातृभाषा को बोलना पसंद करता है। तो ये हर एक रूप में किसी भी प्रकार से विविधता आ सकती है। इस सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है आपका समाज, आपके आसपास के लोग, आपका स्कूल, आपके स्कूल का एनवायरनमेंट। हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि भारत एक विविधताओं का देश है। इसमें एक से ज़्यादा संस्कृति है, एक से ज़्यादा भाषाएं हैं, एक से ज़्यादा बोल मतलब रीति रीति रिवाज हैं। अगर हम बात करें 2011 की जनगणना की, 2011 में जो सेंसस आया था उसमें ये बताया गया कि भारत की जनगणना में भी काफ़ी विविधता है। भाई कम से कम 80-85% हिंदू हैं, 15% के आसपास मुस्लिम हैं और 5% के आसपास सिख सिख कम्युनिटी है। इसी के प्रसाद इसी के तरह बौद्धिस्ट हैं, क्रिश्चियन हैं। तो यहाँ पे देखने को मिला है कि भारत की जनसंख्या में भी में भी विविधता पाई जाती है। अगर हम भाषा की बात करते हैं तो भारतीय संविधान ने भारतीय संविधान ने भारत की 22 भाषाओं को अंगीकृत किया गया है। तो इस प्रकार से भारत में बाईस बाईस भाषाओं की विविधता पाई गई है, हालांकि 22 से ये अधिक है। अगर हम अगर हम लिंग अगर हम लिंग अनुपात की बात करते हैं तो लिंग अनुपात में भी कहीं कहीं पे ज़्यादा, कहीं कहीं पे कम है। सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात केरल में, गोवा में, मणिपुर में देखने को मिला है, सबसे कम हरियाणा में, है ना। तो जैसे यहाँ पे बताया गया है कि जैसे भाई एक हज़ार पुरुषों पे स्त्रियों की संख्या कितनी है, सबसे अधिक है गोवा में, सबसे अधिक है केरल में, जैसे मणिपुर में, और सबसे कम है हरियाणा में। I think वहाँ पे सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड के आसपास है हज़ार पुरुषों के ऊपर।
इसी के साथ साथ है साक्षरता। भाई भारत में भिन्न भिन्न राज्यों में साक्षरता की दर अलग होती है। साक्षरता का अर्थ होता है कि वहाँ एजुकेशन, कौन व्यक्ति कितना पढ़ा लिखा है। दिल, अगर हम भारत की बात करते हैं तो केरल नंबर वन पे आता है, मणिपुर है, केरल है, गोवा है, इनकी साक्षरता दर की जो परसेंट है वो काफ़ी हाई है। और अगर हम सबसे कम साक्षरता वाले राज्यों की बात करते हैं तो उसमें बिहार आता है, उसमें हरियाणा भी आता है, उसमें यूपी भी आता है। आई थिंक बिहार ही सबसे ज़्यादा है, हरियाणा तो उससे बहुत ऊपर ही है। अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। इसके बाद एक सबसे आसान चीज़ आती है अस्मिता। यार बहुत सिंपल चैप्टर है, इवन ये टॉपिक, ये पूरी बुक बहुत सिंपल है। इसमें तो आप अगर बिना पढ़े भी जाओगे और आपको सामान्य नॉलेज है आसपास की तो भी आप ये काफ़ी अच्छी तरह कर सकते हो। अस्मिता, अस्मिता का अर्थ क्या होता है? अस्मिता का अर्थ होता है पहचान, आइडेंटिटी, कि आप कौन हो। अस्मिता, यहाँ पे अस्मिता की बात की गई है कि आप कौन हो। अगर सिंपल सी बात है, अगर आपने कभी कोई फॉर्म फिल करा है, कोई गवर्नमेंट फील्ड का फॉर्म हो या फिर या फिर प्राइवेट फील्ड का फॉर्म हो, जब आपने कोई फॉर्म फिल करा हो है तो आपने देखा होगा वहाँ पे आपका नाम पूछते हैं, आपने नाम उसमें लिख देते हो। उसके बाद पूछते हैं आपकी कास्ट क्या है, आते हैं ना, मतलब हिंदू है मुस्लिम है क्या है। आपसे रिलीजन पूछते हैं, आपसे आपकी राष्ट्रीयता पूछते हैं, आर यू इंडियन और नॉट. आपसे ये पूछते हैं ऑक्यूपेशन क्या है आपका। तो ये आपकी पहचान है। आपकी पहचान एक से अधिक हो सकती है। जैसे कि भाई अगर मैं हूँ, मेरी पहचान एक हिंदू के रूप में भी है, मेरी पहचान एक अध्यापक के रूप में भी है, मेरी पहचान एक भारतीय के रूप में भी है, है ना। तो मेरी पहचान समाज के जिस मैं रूप में कार्य कर रहा हूँ उस रूप में भी है। तो आपकी पहचान, अस्मिता का अर्थ होता है आइडेंटिटी क्या है, हम कौन हैं। अगर वो आपसे आपके धर्म के आधार पे पूछ रहा है तो यहाँ पे आपकी पहचान आपके धर्म से साबित होती है। अगर वो आपकी राष्ट्रीयता के आधार पे पूछता है तो यहाँ आपकी पहचान आपके राष्ट्रीयता से साबित होती है। अगर वो आपके ऑक्यूपेशन के आधार पे पूछता है कि भाई आप क्या काम करते हो, भाई काम करते हो आप ये थोड़ी ना बोलोगे कि मेरा नाम आशीष है यही मेरा काम है, नहीं, आप आप डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई कार्य करते हो, अध्यापक हो, वो आपकी पहचान होएगी। अगर आपके ऑक्यूपेशन या आपके जो आप व्यवसाय के आधार पे आपकी अगर पहचान पूछते हैं तो। अगर आपकी जाति के आधार पे पहचान पूछते हैं तो आप वहाँ पे आप अपनी जाति का उल्लेख है करते हो। तो पहचान बेसिकली ये होता है कि वो किस रूप में पूछी जाती है। जो पहचान होती है ना, आइडेंटिटी, एक व्यक्ति एक से ज़्यादा आइडेंटिटी का समूह में रह सकता है। जैसे भाई एक व्यक्ति है, वो या तो वो ही है या तो वो शी है, ठीक है, या तो वो उच्च वर्ग का है, रिच होएगा, या तो वो पुअर होएगा। इसी के साथ साथ या तो वो किसी जाति का है, भाई कोई भी इतनी जातियां हैं, किसी एक जाति का तो होगा। इसी के साथ साथ उसकी <clears throat> पहचान क्या है, इंडियन है, नेपाली है, किसी और कंट्री का है, उसका धर्म क्या है, सामाजिक वर्ग क्या है, समाज में उसका क्या हैसियत है। तो एक व्यक्ति एक से अधिक समूह की पहचान वाला हो सकता है। पहचान यहाँ पे आपकी आइडेंटिटी को कहा गया है, जिस चीज़ के द्वारा आप जाने जाते हो, अपने नाम से, अपनी जाति से, अपनी राष्ट्रीयता से, अपने लिंग से, इसके साथ साथ अपने सामाजिक वर्ग से, अपने धर्म से आप जाने जाते हो। इन्हीं सब चीज़ों को, इन्हीं सब चीज़ों में समानता लाने के लिए कि भाई इन सब चीज़ों की जानकारी सभी व्यक्तियों तक, सभी बच्चों तक पहुंचाई जाए, इसीलिए विद्यालयों की स्थापना की गई। विद्यालय की अगर हम बात करें तो ये तो ये प्राचीन समय से ही समाज के एक महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि इन्हीं विद्यालयों के द्वारा एक समाज का विकास होता है। समाज के सभी कार्य इन्हीं विद्यालयों के द्वारा समय के साथ साथ परिवर्तित किए जाते हैं। दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें स्कूल, इनको स्कूल के नाम से भी जाना जाता है। विद्यालय एक सामाजिक संस्था है जो कि समाज की इच्छाओं को पूरा करने में मदद करती है। सामाजिक संस्था, अब भाई समाज, सामाजिक संस्था कौन सी होती है? भाई सामाजिक संस्था उस संस्था को कहा जाता है जो कि पूरे समाज के कार्यों को करने की कोशिश करती है या पूरे समाज को एक रूप एक साथ लेके उसको पूरा करने की कोशिश करती है। अगर हम समाज की बात करते हैं तो समाज में संस्कृति आती है, समाज में विचार आते हैं, समाज में आर्थिक आती है, समाज में सामाजिक आती है, समाज में राजनीतिक चीज़ें आती हैं। तो विद्यालय ही हमारी संस्कृति का विकास करता है, हमारे अंदर जो विचार हैं उनका विकास करता है, हमें आर्थिक रूप से मजबूत बनाने की कोशिश करता है, हमें सामाजिक रूप से मजबूत बनाने की कोशिश करता है और विद्यालय ही हमें राजनीतिक रूप से हमें मजबूत बनाने की कोशिश करता है कि आपके अधिकार क्या है, आपके कर्तव्य क्या है, आपकी पावर्स क्या है। ये सभी चीज़ हमें कौन प्रदान करता है? विद्यालय। विद्यालय की पाठ्य पुस्तकों में, विद्यालय की पुस्तकों में हमें इन्हीं सामाजिक चीज़ों के बारे में बताया जाता है और समय समय पे इन्हीं चीज़ों का विकास जब बच्चे छोटे होते हैं इन्हीं सभी चीज़ों को बच्चों में सिखाने की कोशिश की जाती है कि भाई जो हमारी संस्कृति है वो एक जाति की नहीं है, वो एक धर्म की नहीं है, वो एक कास्ट की नहीं है। हमारी जो संस्कृति है वो सभी के लिए है, सभी की संस्कृति एक समान है। स्कूलों में हमें धर्मनिरपेक्षता सिखाई जाती है, इसीलिए जो भी स्कूलों में कभी इस इसीलिए स्कूलों में जब भी कभी भी कोई फेस्टिवल होता है तो एक पर्टिकुलर जाति या एक पर्टिकुलर कास्ट के फेस्टिवल को वो सेलिब्रेट या उसके मीन्स मीन्स उसके ऊपर प्रोग्राम नहीं करते, वो सभी के ऊपर प्रोग्राम करने की कोशिश करते हैं। इसी के साथ साथ है विद्यालयों से ही हमें अपने वैचारिक विकास करने को सिखाया या जाता है। ये सब कुछ हमें पाठ्य पुस्तकों के द्वारा सीखने को मिलता है कि हमें अपने समाज में किस प्रकार के विचारों की अभिव्यक्ति करनी चाहिए, किस प्रकार से हमें अपने सामाजिक मूल्यों को जीना चाहिए। यार बहुत सिंपल है, इसमें आप आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक, धार्मिक सभी टॉपिक उठा के डाल सक डाल सकते हो। इसमें आपको ये बताना है कि किस प्रकार से विद्यालय ने समाज का विकास करा है, समाज के बच्चों का विकास करा है। भाई विद्यालय क्या है? विद्यालय समाज की एक आवश्यकता है। समाज के बच्चे, समाज यही यही चाहता है कि जिस प्रकार से हम अपने एनवायरनमेंट में जी रहे हैं उसी प्रकार से हमारे आने वाली पीढ़ी एक साथ शांतिप्रिय तरीके से अपने राष्ट्रवाद के साथ समाज में जीवित रहे और आपसी भाईचारा बना रहे। इसी के साथ साथ है विद्यालयों से और हमें क्या सीखने को मिलता है? विविधता। क्योंकि जब हम विद्यालयों में जाते हैं तो एक से अधिक वहाँ पे बच्चे होते हैं, कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, कोई किसी भाषा को बोलता है, कोई कोई भाषा को बोलता है, किसी की मातृभाषा कुछ और है, किसी की जाति कुछ और है, कोई अमीर वर्ग का है, कोई गरीब वर्ग का है, कोई साधारण है, कोई असाधारण है, कोई हैंडीकैप है, कोई एससी है, कोई एसटी है, कोई ओबीसी है, ये सभी चीज़ समाज की आवश्यकता है। इन्हीं चीज़ को पाठ्य पुस्तक के माध्यम से बच्चों में विकसित किया जाता है कि बच्चे इनको अपना समाज का अंग ही समझें। अब अगला पॉइंट है शिक्षक की भूमिका। भाई विविधता को समझाने के लिए एक शिक्षक की अहम भूमिका होती है। अक्सर पुराने टाइम में देखा गया है कि जो शिक्षक होता है ना, वो समाज के जो कमज़ोर वर्ग होते हैं उन बच्चों के साथ भेदभाव करता था। आज के टाइम में काफ़ी कम होता है, परंतु होता होगा। जैसे पुराने टाइम में अगर कोई उच्च जाति का एक शिक्षक है तो वो नीच जाति के बच्चों के साथ भेदभाव कर देता है, उनको वो क्लास से बाहर बिठा देता था, उनको वो सबसे पीछे बिठाता था, हाथ ऊपर करके सजा सुना देता था। इसी के साथ साथ कुछ कुछ ऐसे भी शिक्षक समाज में थे जिन्होंने कास्ट के आधार पे, धर्म के आधार पे, रिलीजन के आधार पे, कमज़ोर वर्ग के आधार पे, आर्थिक रूप से भी बच्चों को, बच्चों में असमानता उन्होंने उत्पन्न करी है। जैसे भाई अगर कोई किसी एक पर्टिकुलर जाति को महत्व प्रदान करता है तो देखा गया है कि वह शिक्षक दूसरी जाति के बच्चों के साथ कंफर्ट नहीं फील करता। परंतु आजकल ये काफ़ी कम होता है। आज के टाइम में भारत के जो शिक्षक हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी समझदार हैं और सर्वगुण संपन्न है। इसी के साथ साथ है कि एक शिक्षक ही समाज को बनाने का कार्य करता है। शिक्षक की अहम भूमिका होती है समाज को बनाने में। अगर क्यों? क्योंकि जो स्टूडेंट होता है वो एक कोरा कागज होता है, शिक्षक उस पे जो लिख देता है वही बच्चे के लिए सत्य हो जाता है। तो एक अच्छे शिक्षक को क्या चाहिए? शिक्षक एक अच्छा वही है जो अपने अनुभवों के द्वारा बच्चों का विकास करे। अनुभव समय के साथ साथ आते हैं। साथ ही साथ एक अच्छा शिक्षक वही है जो बच्चों में जागरूकता फैलाए। जागरूकता कौन सी, किस प्रकार की? आर्थिक जागरूकता, राजनीतिक जागरूकता, सांस्कृतिक जागरूकता, सामाजिक जागरूकता, धार्मिक जागरूकता, और इसके साथ साथ सबसे बड़ी जागरूकता है मानवतावाद, कल्याण, नैतिकता, ये फैलाए। इसी के साथ साथ है सामाजिक बहिष्कारों का विरोध। एक अच्छा अध्यापक वही होता है जो सामाजिक बहिष्कारों का विरोध करता है। जैसे पुराने टाइम में क्या होता था, जो कमज़ोर वर्ग होते थे, जैसे S C, S T, O B C थे, उन बच्चों को विद्यालयों में अच्छी शिक्षा नहीं दी जाती थी, परंतु आज के टाइम में भारत बदल चुका है, भारत बदल रहा है। आज के टाइम में सभी बच्चों को एक समान समझा जाता है और स्पेशली कमज़ोर वर्ग के जो छात्र हैं उन पे विशेष फोकस दिया जाता है, किया जाता है कि भाई इनको एटलीस्ट अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए ताकि आगे भारत का विकास हो सके, आगे समाज का विकास हो सके। और समाज में ये जो रूढ़िवादी सोच है इसका अंत तभी हो सकता है जब ये बच्चे आगे पढ़ लिख के अच्छी जॉब करें, अच्छा अपने सामाजिक वातावरण को बनाए, फैलाए। इसीलिए भारतीय संविधान के अनुसार समाज में असमानता को कम करने के लिए कुछ संवैधानिक और शक्तियाँ भी दी गई हैं, कुछ अधिकार भी दिए गए हैं। जैसे अनुच्छेद 14 टू 18 में समानता का अधिकार बताया गया है 14 टू 18 में, जैसे कि जन्म के आधार पर समानता, कानून के आधार पर समानता और Education के आधार पर समानता, नौकरियों को पाने में S C S T O B C को विशेष आरक्षण, इसके साथ ही साथ अस्पृश्यता का अंत। तो ये अनुच्छेद 14 टू 18 के बीच में समानता का अधिकार बताया गया है। बच्चों को शुरू से ही समानता का अधिकार के बारे में जागरूक किया जाता है ताकि कोई भी बच्चा अपने आप को हीन या कमज़ोर ना समझे। इसी के साथ साथ है अनुच्छेद 21 में शिक्षा का अधिकार बताया गया है कि भाई ये हमारा एक फंडामेंटल राइट है और राइट टू Education अनुच्छेद 21 में जोड़ा गया है। शिक्षा सभी के लिए अनिवार्य है। इसी के साथ साथ 86 संविधान संशोधन जो कि 2002 में हुआ। अब ये संशोधन क्या होता है? संशोधन का अर्थ होता है संविधान में परिवर्तन करना। जब 86वां टाइम संविधान में परिवर्तन किया गया था तो वो 2002 में किया गया था। उस टाइम 85 इससे पहले संविधान में परिवर्तन हो चुके थे। 2002 में 86 संविधान में संशोधन किया गया, जिसमें ये बोला गया कि 6 वर्ष से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चों तक को निःशुल्क शिक्षा दी जानी चाहिए और शिक्षा अनिवार्य कर देनी चाहिए। किसी भी बच्चे को बिना बिना पैसों के शिक्षा सभी को दी जाएगी। इसी के साथ साथ इसीलिए अब सभी बच्चों को सिक्स से फोर्टीन तक के बच्चों को एटलीस्ट सबको बेसिक शिक्षा प्रोवाइड की जाती है। इसी के साथ साथ है, अब इसमें बस थोड़ा सा हो रहा है, ख़त्म होने वाला है। स्वतंत्रता के बाद शिक्ष शिक्षित स्वतंत्रता के बाद शैक्षिक नीति मतलब भाई इसमें बताने की कोशिश की गई है कि जब आज़ादी के बाद भारत में बहुत बार ऐसा हुआ कि शिक्षा की नीतियों में परिवर्तन किया गया। समय के साथ साथ जनता की मांग के साथ साथ टाइम टू टाइम हमने अपनी एजुकेशन पॉलिसी में परिवर्तन करा। सबसे पहले कोठारी आयोग आया 1964 टू 66 में। इसने उस टाइम जो एजुकेशन सिस्टम थी उसको लागू करा। उसके बाद सन 2009 में भी एक एजुकेशन पॉलिसी आई जिसने एजुकेशन में जो बुराइयां थी उनको धीरे धीरे ख़त्म करने की कोशिश करी। इसी के साथ साथ NPE national policy of on education 1986 में आई। इसमें ज़्यादा फोकस ये किया गया कि आदिवासी बच्चों के को शिक्षा प्रोवाइड की जाए। वह जो शिक्षा होगी वो उनकी मातृभाषा में होनी चाहिए, उनकी संस्कृति उनकी संस्कृति का के बारे में एजुकेशन में लाया गया, उनको मुख्य धारा से जोड़ना। हम कह सकते हैं कि national national policy on education जो 1986 में आया है, उस पॉलिसी का मेन जो फोकस था वो आदिवासी बच्चों की शिक्षा को विकसित करना था। उनकी सिर्फ शिक्षा को विकसित नहीं, उनकी संस्कृति को भी विकसित करना था, उनकी भाषा को भी समाज तक पहुंचाना था। इट मीन्स हम कह सकते हैं कि 1986 में जो पॉलिसी आई थी उसमें आदिवासी बच्चों के विकास पे काफ़ी फोकस किया गया था। उनका जो विकास था वो आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से और धार्मिक रूप से भी करना था। उनकी उनके संस्कृति को टेक्स्ट बुक के माध्यम से अन्य लोगों तक पहुंचाना और जो उनको एजुकेशन दी जानी थी वो उनकी भाषा में, ताकि उनकी भाषा में ही बच्चे अप मतलब अच्छी तरह से शिक्षा ग्रहण कर सकें। और आदिवासियों को भी समाज की मुख्य धारा से जोड़ना, अर्थात आदिवासी के लोग भी, आदिवासी के समूह भी और जनजातियों के बच्चों की तरह पढ़ सके, समझ सके, अधिकारों के बारे में जान सके। इसी के साथ साथ है इसी पॉलिसी का एक मुख्य टॉपिक था संस्कृति विविधता। संस्कृति विविधता हम कह सकते हैं कि भाई उस टाइम पे जो संस्कृति थी उसमें विविधताओं को लाना, अर्थात भारतीय एजुकेशन में जो जो भी बुक्स छापी जाती है या जो भी करिकुलम आया जाता है वो इस प्रकार से तैयार किया जाए कि भारत में जो पिछड़ी संस्कृति है उनको बुक्स के माध्यम से बच्चों तक प्रोवाइड की जाए, बच्चों को समझाया जाए कि ये भी भारतीय संस्कृति का एक अंग है, हमें इन संस्कृतियों को भी जानना चाहिए ताकि बच्चे अवेयर हो सके, ताकि वो संस्कृति हमारे समाज में ज़िंदा रह सके। और यहाँ पे विविधकरण में बताया गया है कि भाई हरियाणा की संस्कृति, पंजाब की संस्कृति, बिहार की संस्कृति, असम की संस्कृति, बंगाल की संस्कृति, केरल की संस्कृति। ऐसा नहीं है कि एक बुक में सिर्फ एक ही स्टेट की मतलब संस्कृति या फिर उनकी जातियों के बारे में बताया गया, नहीं, भारत के भिन्न भिन्न हिस्सों की संस्कृतियों के बारे में चर्चा की गई है ताकि भारत की विविधताओं के बारे में बच्चे जान सकें, उनको ये पता चल सके कि भारत इतना विशाल है और भारत में एक से अधिक विविधताएँ हैं और ये हर एक संस्कृति का उनको पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ है इसमें था कि इसी सांस्कृतिक विविधता के कारण सीखना, हम संस्कृति विविधताकरण के द्वारा भिन्न भिन्न चीज़ों को सीख सकते हैं। जैसे भाई समय समय पे स्कूल में मतलब समय समय पे स्कूल में कुछ प्रोग्राम आयोजित किए जाते हैं अब कि भाई कुछ बच्चों को पंजाबी भाषा में मतलब स्पीकिंग करनी होती है, कुछ को मराठी में, कुछ को किसी अन्य भाषा में, तथा तथा हर एक राज्य की जो संस्कृति है उसको पेश करने के लिए अलग अलग कार्यक्रम होते हैं। स्कूल में आजकल काफ़ी ज़्यादा कार्यक्रम या एक्टिविटी देखने को मिलती है ताकि जो बच्चे हैं वो भारत की विविधताकरण को सीख सके, उनको जान सके और वो संस्कृति भी अब जीवित हो उठे जो तक जो संस्कृति अभी भारत में काफ़ी कमज़ोर वर्गों तक सीमित हो गई थी। इसी के साथ साथ 1988 में एक और पॉलिसी आई थी, NCF, national curriculum framework. इसमें भी संस्कृति और समानता पर जोर दिया गया कि सभी की संस्कृति एक समान है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदुओं की संस्कृति अच्छी है या मुस्लिमों की संस्कृति अच्छी है या सिर्फ सिखों की अच्छी है, नहीं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हरियाणा के लोगों की संस्कृति अच्छी है, पंजाब के लोगों की अच्छी है, नहीं, सभी की संस्कृति सभी की संस्कृति अच्छी है और सभी की संस्कृति को एक समान समझने की बात की गई है, समझाने की बात की गई है। चाहे हम भारत के किसी भी हिस्से में हों, पर हमारा पहला पॉइंट क्या होएगा कि हम सब एक हैं। हमारी संस्कृति अलग हो सकती है, हमारे विचार अलग हो सकते हैं, हमारा धर्म अलग हो सकता है, हमारा क्षेत्र अलग हो सकता है, पर जब हम भारत के ऊपर बात आती है तो हम एक हैं। इसी प्रकार से 1922 में एक यशपाल समिति आई थी, उसमें पर्यावरण को स्कूल से जोड़ने पर फोकस किया गया था। उन्होंने ये बोला था कि बच्चों की Education में पर्यावरण को जोड़ो, अर्थात पर्यावरण के द्वारा बच्चों को अगर सिखाया जाएगा तो बच्चे जल्दी एक्टिव होएंगे, बच्चे जल्दी विकसित, बच्चों का दिमाग जल्दी विकास करेगा और खेल खेल में, खेल खेल में बच्चों को एक से अधिक चीज़ों का ज्ञान हो जाएगा। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो भी बुक्स होती हैं उसमें कभी हरियाणा के जो एनवायरनमेंट है, कभी जम्मू कश्मीर का, कभी सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ हो रही है या सबसे ज़्यादा सबसे कम बारिश कहाँ हो रही है, सबसे ज़्यादा गर्म क्षेत्र कौन सा है। हम मतलब पर्यावरण के माध्यम से ही वहाँ के जो हाउस होते हैं, जैसे जम्मू कश्मीर या हिल्स क्षेत्र के घर कैसे होते हैं जहाँ पे, या फिर आसाम क्षेत्र के घर कैसे हैं, तो इनके माध्यम से भी, पर्यावरण के माध्यम से भी हम अपने भारत को जानने का मौका मिलता है। हमें हमें भिन्न भिन्न क्षेत्रों की संस्कृति के बारे में पता चलता है, उनके क्षेत्रों के बारे में पता चलता है। इसी के साथ साथ N C F national curriculum framework 2005 में उन्होंने इस बात पे फोकस करा कि अब Education को रटने का नहीं बल्कि कौशल स्थायी चीज़ को बनाया जाए। पहला, पहले के टाइम में क्या होता था, Education को बहुत भारी चीज़ माना जाता था, क्योंकि जो पाठ्यक्रम इतना हार्ड होता था कि बच्चों को वो, वो कहीं ना कहीं अब याद करना पड़ता था, रटना पड़ता था। अब Education को इतना सरल बना दिया गया है कि बच्चों को रटने की आवश्यकता नहीं, भाई सपोर्टिंग मटेरियल, मटेरियल्स के थ्रू, मूवीज़ के थ्रू, घुमाने के लिए, साइंस के, के थ्रू बच्चों को अब Education इत, इतने आसान तरीके से समझाने की कोशिश की जा रही है कि बच्चे अब उनको रटते नहीं हैं, बच्चे अब उनको समझते हैं। अब बच्चों में विज्ञान के थ्रू उनको समझाया जा रहा है, घुमाने के थ्रू समझाया जा रहा है, और न्यूज़पेपर के थ्रू, न्यूज़ के थ्रू, मतलब कहानियों के थ्रू समझाने की कोशिश की जा रही है ताकि बच्चों का कौशल स्थायी रहे। इसी के साथ साथ बस अब ये ख़त्म होने वाला है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 अक्सर देखा गया है कि ये क्वेश्चन आया है। तो इस नीति में क्या था भाई, 2020 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आई है उसमें सामाजिक न्याय पे और समानता के ऊपर फोकस किया गया है। इसमें ये बताया गया है कि भाई जो समाज में जो असमानता उत्पन्न हुई थी उसको किस प्रकार से सामाजिक न्याय के द्वारा उसे हम दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ ये जो असमानता थी उसको किस प्रकार से हम समानता में कन्वर्ट कर सकते हैं। केवल एक चीज़ के द्वारा ही हम समानता और सामाजिक न्याय स्थापित कर सकते हैं, वो है शिक्षा। शिक्षा ही एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा समाज में समानता और सामाजिक न्याय स्थापित किया जा सकता है। इसीलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में सामाजिक न्याय शिक्षा के द्वारा समानता स्थापित करने की कोशिश की गई है। इसीलिए बच्चों को इस नीति के अनुसार आरंभ से ही अब बच्चे बड़े होने के साथ साथ अपने सपने देखना चाहते हैं। कोई बच्चा आईएएस बनना चाहता है, कोई आईपीएस बनना चाहता है, कोई नेता बनना चाहता है, कोई कुछ बनना चाहता है। वो इसीलिए हो पाया कि जब सभी बच्चों को ये पता हुआ कि ये हम भी कर सकते हैं, ये हम भी बन सकते हैं, क्योंकि अब यहाँ पे समानता होगी। अब केवल एक जाति का ही इन्हीं ओहदों के ऊपर या एक समूह का ही इन्हीं ओहदों के ऊपर अब अधिकार नहीं है। अब कोई भी व्यक्ति, अब कोई भी बच्चा बिना किसी जातीय भेदभाव के, बिना किसी आर्थिक भेदभाव के, बिना किसी सामाजिक भेदभाव के आईएएस बन सकता है, आईपीएस बन सकता है, डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर बन सकता है। क्योंकि अब सरकार ने, अब क्या मतलब पहले भी था पर लोग इतने अवेयर नहीं थे, इसीलिए इसी के साथ साथ अब social ecolo ecology disadvantage group SEDG को भी विशेष प्रावधान दिया गया है। इसमें बताया गया है भाई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कि भाई महिलाओं के Education पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा, ट्रांसजेंडर के Education पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा। आज महिलाएँ जो अपने क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा पिछड़ी हुई थी, क्या वो आर्थिक रूप हो, सांस्कृतिक हो, सामाजिक हो, धार्मिक रूप हो, अब उनको उनका विकास किया जा रहा है। इसलिए इसलिए नारा दिया जा रहा है, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बेटियों को अब Education काफ़ी फ्री दी जा रही है, उनको स्कॉलरशिप दी जा रही है और भिन्न भिन्न ऐसे कार्य किए जा रहे हैं ताकि गर्ल्स अब Education के रूप में आगे आए और अपने समाज को, अपने अपने परिवार के साथ साथ अपने देश का भी नाम रोशन कर सके। इसीलिए वो क्या, चाहे वो खेल के रूप में हो, क्या वो डॉक्टर के रूप में हो, क्या वो व्यवसाय के रूप में हो, चाहे वो किसी भी रूप में हो, चाहे वो किसी भी रूप में हो, महिलाओं को अब Education के माध्यम से जोड़ा जा रहा है ताकि वो विकास कर सके। इसी के साथ साथ अब देखा गया है कि जो ट्रांसजेंडर होते हैं, जो ऐसे होते हैं जो ही से शी हो, हो जाते हैं या सी से ही हो जाते हैं, उनके Education के ऊपर भी काफ़ी फोकस किया जा रहा है, उनको भी समाज का अंग माना गया है। इससे पहले देखा जाता था कि समाज उनके साथ अजीब सा व्यवहार करता था, पर अब वो समाज का अंग है। उनके बारे में भी Education के थ्रू बच्चों तक पहुंचाया जा रहा है कि वो भी समाज का ही एक अंग है। इसी के साथ साथ समानता की यहाँ पे बात की गई है कि भाई S C S T O B C या जो विकलांग बच्चे हैं, जो ऐसे बच्चे हैं या जो आदिवासी बच्चे हैं या जो कमज़ोर वर्ग के बच्चे हैं, इनको समानता प्रदान की जाए, इनको सामाजिक न्याय प्रदान किया जाए। भाई सामाजिक न्याय कैसे मिलेगा? भाई आदिवासी बच्चों के लिए भी स्कूल खोला जाए, S C S T O B C को भी ज़्यादा से ज़्यादा मौका दिया जाए पढ़ने के लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए, विकलांग बच्चों को भी भाई पढ़ने का मौका दिया जाए, एजुकेशन दी जाए, स्कॉलरशिप भी दिया जाए। इसके साथ साथ इनके लिए अलग से विद्यालय भी बनाया जाए, एक ही एक ही विद्यालयों में भी हो, ताकि ये भी अपने आप को आम बच्चों की तरह ही समझ सके। ऐसे पॉइंट आप कुछ भी कर सकते हो, पर आपको आपके आंसर को जोड़ना होगा। बस ये लास्ट है और समाप्त होने वाला है। अगला पॉइंट है विविधता में सशक्तिकरण। भाई अगर एक से अधिक चीज़ होगी तभी तो समाज में सशक्तिकरण होएगी, मजबूती तभी आएगी जब एक से ज़्यादा चीज़ें होएगी। तो इसीलिए कहा जाता है कि भारत में विविधता में एकता है। एग्जाम्पल से मैं आपको समझा सकता हूँ भाई, जैसे पंजाब की जो भाषा है, दिल्ली की जो भाषा है, केरल की जो भाषा है, वो अलग अलग है, ठीक है। शायद अगर अगर कोई पंजाब का व्यक्ति केरल में जाके पंजाबी बोलता है तो शायद वहाँ के लोगों को समझ में नहीं आएगी। ऐसे ही वहाँ के अगर कोई व्यक्ति यहाँ पे आके केरल की भाषा, तेलुगु, तम, तमिल भाषा बोलते हैं तो शायद हम नहीं समझ पाएंगे। पर अगर दिल्ली में स्कूल में राष्ट्रीय गान को चलाया या जाता है, सभी बच्चे खड़े हो जाएंगे, सम्मान देंगे पूरा राष्ट्रीय गान को। उसी प्रकार से जब केरल के स्कूलों में राष्ट्रीय गान को चलाया जाता है तो वहाँ पे भी सभी बच्चे खड़े हो जाएंगे, सम्मान देंगे राष्ट्रीय गान को। इसका अर्थ क्या है? सांस्कृतिक विविधता कुछ भी हो, राजनीतिक विविधता कुछ भी हो, क्षेत्रीय विविधता कुछ भी हो, सामाजिक विविधता कुछ भी हो, भाषाई विविधता कुछ भी हो, लेकिन हम एक हैं। हम हमें एक चीज़ ने जोड़ा हुआ है, वो है राष्ट्रीयता, वो है झंडा, वो है भारतीय होना। तो इसीलिए जिस प्रकार से एक चीज़ ने हमें जोड़ा हुआ है वो है संविधान। संविधान में सभी को एक ही अधिकार दिए गए हैं, वो है मौलिक अधिकार, मानव अधिकार। चाहे हम किसी जाति के हो, किसी धर्म के हो, किसी लिंग के हो, किसी संस्कृति के हो, सभी को एक समान अधिकार दिए गए हैं। इसी के साथ साथ लैंगिक समानता, ये मैं आपको बता चुका हूँ, ही और शी सभी को एक समान समझा जाता है और सभी के एक समान अधिकार हैं। इसी के साथ साथ अहिंसा, वैश्विक नागरिकता, ये इन सभी चीज़ों को Education में बताया जाता है ताकि बच्चों की समझ में ये आ सके कि भाई हम सभी एक हैं और पूरे भारत में इतनी इतनी विविधता होते हुए भी संविधान ने हमें एकजुट ही माना है ताकि बच्चे किसी प्रकार का भेदभाव ना कर सकें। इसके बाद है NCFSC, National Curriculum Framework for Social for School Education. इसमें बताया गया है कि भारत एक बहुसांस्कृतिक, बहुभाषीय, बहुधार्मिक समाज है। ये तो हमें पता ही है कि भारत में भारत एक बहुसांस्कृतिक, बहुभाषीय, बहुधार्मिक, बहुराजनीतिज्ञ समाज है। इसमें एक से अधिक जाति है, एक से अधिक पार्टी है, एक से अधिक धर्म है, एक से अधिक भाषा है। कुछ भी लिख सकते हो यार। ताकि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और या प्लीज़ कमेंट करके बता दिया करो, आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। अब आप कमेंट करके बताइए कि अगली वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना पसंद करेंगे। जय हिंद, जय भारत।